नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। दोस्तों, दीपावली के दिन भूल से भी किसी को बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो खास होती हैं, जो किसी और को अगर आप दे देते हैं तो यकीन मानिए जीवन में परेशानी तो बढ़ती है। हम ऐसा नहीं कहेंगे कि आप रंग हो जाएंगे, राजा हो जाएंगे, लेकिन हाँ, जीवन में परेशानी बढ़ जाती है, मुश्किलें ज़्यादा परेशान करती हैं। तो ऐसे में माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए और साथ ही साथ इस त्यौहार का मज़ा लेने के लिए कि पूरे साल हम इतना इंतज़ार करते हैं, घर की सफाई करते हैं, तमाम तरह के नियम फॉलो करते हैं, क्यों? क्योंकि जीवन जीना आसान हो जाए। अब कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो भूल कर भी अगर आप दीपावली के दिन किसी को दे देते हैं तो यकीन मानिए कुछ तो गड़बड़ होता है। तो चलिए हम आपको बता ही दें। सबसे पहली चीज़ है स्टील और लोहे से बनी हुई कोई भी चीज़ किसी को गिफ्ट नहीं देना चाहिए। और दूसरी बात, घड़ी मत दीजिएगा किसी को। आपका किस्मत अगर चकाचक चल रहा है तो सामने वाले के पास चला जाएगा और उसकी बदकिस्मती आपके पास आ सकती है। और ना ही किसी से आप लीजिए, क्योंकि वो अगर उसका शरीर या फिर उनका व्यवसाय, उनका जॉब, उनका पारिवारिक जीवन में कुछ परेशानियां हैं और घड़ी आपको गिफ्ट करता है तो ये आपके घर आ सकती है, तो संभल के रहिएगा। अब दूसरी चीज़ है सिल्क। अब सिल्क से बना हुआ, सिल्क चूँकि यहाँ पर आ, बना हुआ वस्तु कहते हैं, किसी को नहीं देना चाहिए, खासकर काले रंग की तो कपड़े वगैरह कुछ भी किसी को ना ही दें तो अच्छा है। गणेश लक्ष्मी जी की मूर्ति कितना भी कोई क्यों ना मांगे, मत दीजिएगा। उनको अगर पैसे से भी लेना है तो मार्केट से ले ले, आप क्यों दें? आपके घर की लक्ष्मी आपके ही पास रहे तो ज़्यादा शोभा देता है। दीपावली के दिन चांदी की पूजा होती है। आपने जो धनतेरस के दिन सोना चांदी या फिर बर्तन खरीदे हैं, जितने भी आप पूजा पाठ के सामान खरीदे हैं, धनतेरस के दिन पूजा करते हैं और दीपावली के दिन उस चीज़ों की पूजा करने के बाद यूज करते हैं। तो भूल कर भी किसी को ये चीज़ गिफ्ट में मत दीजिए। आजकल तो प्रचलन हो गया है, लोग पैसे देते हैं, सोना चांदी देते हैं, पर अशुभ होता है, मत दीजिएगा। और साथ ही तेल, लकड़ी, लकड़ी यानी काठ जिसे कहते हैं, वुड, कोई भी चीज़, फर्नीचर हो, कुछ भी हो सकता है, तेल या घी, ये सभी चीज़ें मत दीजिएगा, अशुभ होता है। दूसरी बात, दही। वैसे तो लोग जब भी व्रत, कोई भी व्रत त्यौहार आते हैं तो लोग बहुत मज़े से मालपुआ, दही भल्ले, खीर खाते हैं घर में, खाइए, खिलाइए, पर ले जाने मत दीजिए किसी को, ध्यान रखिएगा। और माँ लक्ष्मी बहुत चंचला होती है ना, इसलिए माँ को मनाइए, माँ को अपने घर में रखिए और रात में लक्ष्मी जागृत करना मत भूलिएगा। हम हर वीडियो में आपसे कहते हैं कहीं आपसे छूट ना जाए, लक्ष्मी जागृत कीजिएगा। जूठे बर्तन नहीं रखना चाहिए दीपावली की रात, क्योंकि माँ पृथ्वी पर आती हैं और घूम घूम कर सबका घर देखती हैं, किनका घर में सफाई है, जूठे ना रहे। चप्पल चप्पल जूते संभाल कर रखिए, झाड़ू को ढक कर रखिए और झाड़ू में पूजा कर लीजिएगा अगर नहीं किया है आपने तो। एक सफ़ेद धागा या मौली धागा झाड़ू के हैंडल में ज़रूर बांध लीजिएगा और जो धनतेरस के दिन नमक का पैकेट खरीदा है उसी से खाना बनाइएगा। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव।